हलो बच्चों, लेट्स रीट गोशन फर्स्ट गोशन से इस हाउ मैनी क्रोमोजोम विल दसल है अट गीवन फेज आफ्टर एस आफ्टर एम फेज ओफ माइटॉटिक सेल साइकल इस इफ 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 इस पॉटीन क्रोमोजोम आट इंटर फेज तो बच्चों हमसे यहां पर चमेत्र सिर्च पूटर एस प्चाहिए अब वहाँ पर पूठ रहे हैं कि यहाँ पर हमें 21 फेज मे कितने क्रोमोजोम number मिलेंगे अगर interface में जो है वो 14 number of chromosome है तो अगर cell cycle की बात करें बच्चो तो यह cell cycle है यहाँ पर M phase है यहाँ पर G1 phase है यहाँ पर क्या है S phase है और यहाँ पर आपका क्या है G2 जब हम बात कर रहे हैं mitotic cell cycle की तो यहाँ पर ही clear हो गया कि वो chromosome number है वो change नहीं होंगे कि mitotic division कैसा होता है mitotic division आपका होता है Equational division Equational division में क्या होता है अगर सब्सक्राइब को इस तरीके का होता है कि अगर सब्सक्राइब सेल में 14 number of chromosome थे which is your deployed condition just suppose कर रहे हैं तो यहाँ पर 14 number of chromosome थे अब यह cell जो है mitosis में गई और divide हुई जो दो डॉटर सेल बन गई जो दो डॉटर सेल बनी वह भी एक्जैक्टली पेरिंट से से resemble कर रही थी यानि कि यहाँ पर भी 14 number of chromosome यहाँ पर भी 14 number of chromosome थे तो जो chromosome number है वो change नहीं होगा अब हमसे यहाँ पर पूछा गया है कि सेल ने एस फेस पार किया एम फेस पार किया के बाद यहाँ पर डिवाइड हो गई अब यह सेल जब दुबारा जीवन फेस तो इसमें कि number of chromosome होंगे तो अगर कोई भी सेल है जो शिकली कन्फ्यूजन होता है एस फेस में एस फेस में तो द्हेन एक फ्रिविकोग्राम था तो तो पीकोग्राम हो गया है अगर क्रोमोजोम नर्फ नंबर 14 था आटो नंबर 14 ही रहेगा कि इस तरीक आए जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा यहां पर G1, S और M phase के बारे में पूर्था गया है, तो सब जगह जो है बच्चो 14, 14, 14 ही होगा है, कि हम किसकी बात कर रहे हैं, यहां पर Mitotic Division की बात कर रहे है, Mitotic Division की बात कर रहे है, तो यहां पर clear answer क्या है बच्चों, आपका option number B, hope आप लोगों कोई solution समझाया होगा बच्चों, thank you, all the best.